लोगों की बहुत भारी जीत थी पिछली बार, मिंटेन कर पाएंगे उसको कह रहे हैं लोग की वहाँ पे थोड़ा माहौल दबा हुआ है। प्रदान मंत्री जो करते हैं उसको एक युवराज उठाके प्रेस कॉन्फरेंस में दवस्त कर देते हैं। मैं जब आकड़े जोड़े और देखा, मुझे ध्यान में आया कि और कोई पाटी नस्देग भी नहीं आती है। जितनी सीटे हम सभी स्टेट्स मिला के, करनाटग, तेलंगाना, अंध्रा, और केरल, टामिलनाडू, सभी मिला के। अगर आपको इतना ही कान्फिडेंस है कि चार सौ पार आराम से होगा, भारती जनता पार्टी की तीन सो सतर सीटे आएंगी, तो जो ये चुनाव का मोमेंटम शुरू हुआ था, तो आप लोग डिवेलपमेंट की बात कर रहे थे, अपने मोधी जी के कारेकाल में जो भी ब कि बात कर रही है, हिंदुों का जो है, की जमापुझी लेकर मुसल्मानों में बाट देगी, घुस्पैठियों में बाट देगी, इसको आप कैसे देखते है, इसकी क्या जरूरत है इस समय इस बात को उठाने है, हमारी तरफ से तो ये निकलाई नहीं है, आप आज भी मोध काल में हम विक्सित भारत बनेंगे, और उस दिशा में क्या-क्या कदम उठाये जाएंगे, हमारी तीसरी टर्म में, मुझे लगता है कि दुरभाग्यपूर्न है कि कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों आने के बाद, उनका पोल खोल हो गया, उनका खुलासा हो गया, कि वो अभी सैम पिट्रोडा जी के दिखाई हुए आर्थिक विश्यों पे चलने के सोच रहे हैं, उनके लिए अभी भी जो बेदभाव की राधनीती है, वो प्राथमिक्ता लेती है, और उन्होंने जिस परकार के ब्रहम पैदा करने की कोशिश की समाज में, उसको हमें लोगों के बी हमने नहीं बंद किया लिखनी, पर सुभाविक रूप से मीडिया हो, सोचल मीडिया हो, उसमें चटपटी बाते थोड़ा बहुत एक्साइटमेंट या टीरपी और हेडलाइन हंटिंग तो रहती है, तो इस यह ऐसा सा फील होता है कि यह नरेटिव चेंज हुए, पर आप क हम जो कैंडिडेट से हमारे लेवल के भी भाषन देखें, तो बड़ी सकारात्मक सोच के साथ हम जनता के बीच जा रहे हैं, पॉजिटिव नरेटिव को प्रमोट कर रहे हैं, कैसे यह चुनाओ देश का भाग्य विधाता वाला चुनाओ, देश का भाग्य बदलने वाला उस चीज़ पर हमारा फोकस ज़्यादा रहता है, यह चुनाओ तेख करेगा कि मोदी जी प्रधान मंत्री बने, बनाम प्रश्टचे में, क्योंकि चाहे वो लोग ने कहा दिया है कि हम पाँच साल में पाँच प्रधान मंत्री बनाएंगे, लेकिन यह नहीं तेख कर पा र जोग किया है, उनका कहना है कि आप लोगों ने इस बात को आगे रखा है, तो यह निश्काश आपने कैसे निकाना है, राहूल जी आप देखिए कि साम पिट्रोडा जी उनके सबसे नजदी के सलाकार है, और वर्शोस है आज की बात ने, और वो तो टॉम-टॉम करते थे दुनिया भर में साम पिट्रोडा जी इनको लेके जाते थे ओवर्शीज कॉंग्रेस के नाम से, और वहां पे भी वो देश के बारे में बड़ा बुरा बला कहते थे, अब ऐसा व्यक्ति जब 55% इनरिटेंस टैक्स की बात उसी समय करे, और मेरा मानना है कि जरूर मैनिफेस वो कहें कि सब की जमापुंजी की हम ब्योरा लेंगे, सब को जाच करेंगे, आपने जो सेविंग्स की हम निकालेंगे, और रीडिस्टिबूशन और वेल्थ की बात करें, तो जमापुंजी रीडिस्टिबूट करने के लिए पहले आपसे तो खेच देनी पड़ेगी ना, चोरी कर लेनी पड़ेगी, तो सबावी ग्रूप से वो यही कह रहें, और फिर आप देखें तीन चीज़ें जो हुएं, एक साथ, एक मैनिफेस्टो कहता है, आपकी संपत्ति काम पूरा जाच करेंगे, हर एक मिडल क्लास आदमी की, देश के हर व्यक्ति की, तो साधारंता तो देश में जैसे 25 क्रोड लोग गरीबी रेखा से बाहर निकले, साधारंता तो अधिक मिडल क्लास ही है, तो उनकी सब की संपत्ति का ब्योरा लिया जाएगा, दूसरा नारेटिव कहा जाते है, जन्च संक्या के आधार पर हम रीडिस्रिबूशन ऑफ वेल्थ करेंगे, तीसरा एक नारेटिव क्रियेट होते हैं, जो मैनोरिटी जैं, उनके साथ जबकिन जूट है, मोधी जी ने अन्याई किया है, तो उनका पहला अधिकार है देश की रिसोरसस पई है, उनके प्रदान मंत्री जी का भी पूर्व प्रदान मंत्री का बयान है, और 14 समय सम पितो पर चोटा सा था 55% टैक्स की बात करना कि हम भारत के लिए अच्छा होगा अब यह चारों को जब आप कडियों को जोड़े तभी तो समझ में आते है कि कॉंग्रेस की सोच क्या है और राहूल गांदी और उनके मित्रपक्ष किस दिशा में देश को लेके जाना चाहिए तो उन्होंने भाषा के आधार पर प्रदेश के आधार पर धरम के आधार और अब तो आपकी और मेरी स्किन के कलर के आधार पर चमडी के रंग के आधार पर भी उन्होंने बेदभाव किया है अब मुझे मालूम नहीं आपका क्या है पर मैं तो महाराष्टर नहीं हो तो मैं किस क्याटेगरी में आता हूँ वो आपके विवस को बता दे रहा पर कितना दुर्भाग्या है कि इन्हों ने जीवन पर इस परकार से लोगों को बाटने की कोशिश किया है इनकी हर योजना मे भी लोगों को बाटा जाता था कर सचर कमिटी क्या थी लोगों को एक एक स्टेट में पूछताज करने निकाला था कि आपने मुसल्मानों के लिए क्या स्पेसिफिक पॉलिसी या स्कीम निका लिया और कितना मैं समझता हूँ दुर्भाग्या पूंट था कि अगर हम इंफ मुसल्मानों को आरक्षन दिया जाएगा उस रूड को इस्तमाल करने के लिए ऐसे ही अगर आप देखे तो करनाटक में उनके राज्यों में उन्होंने बात किये के मुसल्मानों के लिए अरकषन देना चाहिए अब यह सब बाते तो मुस्लिम ली किया करती थी